Hello my dear friends, welcome in Dream English classes. Today we are going to discuss the questions of a very very important and interesting topic, that is subject verb agreement. So let's start the discussion of uh, this topic. And the first question is uh, one of the pupils in our class blank a car. तो हम लोग जानते हैं कि वन ऑफ के साथ हमेशा हम लोग सिंगुलर verb का प्रयोग करते हैं और verb जन्म से होता है प्लूरल, और सिंगुलर बनाने के लिए उसमें एस या एस लगाते हैं, इसलिए सही होगा owns. Next question, the lions of the east blank and interesting book. तो हम लोग जानते हैं कि लायंस ऑफ the east अपने आप में एक किताब का नाम है और एक किताब का नाम है, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb is का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है apple pie and discard, apple pie and custard blank my favourite dish. तो apple pie and discard custard, apple pie and custard जो है दोनों मिला के वो भोजन करेगा और उसका फेवरेट डिश है, मतलब दोनों को मिला के खाएगा, मतलब एक चीज का बोध हो रहा है, इसीलिए इसके साथ सिंगुलर verb हम लोग इज का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा ten kilometre blank not blank a long way to walk. तो हम लोग जानते हैं कि दूरी, ऊंचाई और अमाउंट के साथ हमेशा सिंगुलर verb का प्रयोग करते हैं, इसलिए यहाँ राइट आंसर होगा इज. अगला क्वेश्चन कह रहा है Mohan as well as Sohan blank guilty. तो जब दो सब्जेक्ट आपस में एज वेल एज से जुड़ा हो तो आगे आने वाला verb पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। तो मोहन के अनुसार यहाँ पर सही होगा वॉज। मोहन के अनुसार यहाँ पर सही जवाब हमारा क्या होगा, वॉज। अगला क्वेश्चन कहता है नाइदर जोन नोर यू. तो जब दो सब्जेक्ट आपस में नाइदर नॉर से जुड़ा हो तो आगे आने वाला verb नज़दीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। तो नज़दीक में कौन है, यू। तो यू के अनुसार यहाँ क्या लगना चाहिए, वर। यू के अनुसार कौन लगेगा, वर। ठीक सेम क्वेश्चन वही है सात नंबर, जब दो सब्जेक्ट आपस में आइदर और से जुड़ा हो तो आगे आने वाला verb नज़दीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार होगा और यहाँ आई के अनुसार लगेगा एम, जो ऑप्शन में नहीं है लेकिन हम लोग सुधार लेंगे, यहाँ एम भर लेंगे। ठीक है, जब दो सब्जेक्ट आपस में आइदर और से जुड़ा हो तो आई के अनुसार यहाँ पर हमारा क्या लगना चाहिए, एम। सही इसका जवाब क्या होगा, एम। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला आठवां नंबर क्वेश्चन हमारा है, आठवां नंबर क्वेश्चन का रहा नाइदर ऑफ देम। तो हम लोग जानते हैं neither of, either of, any of, each of के साथ हमेशा सिंगुलर verb आता है। Each of, either of, neither of, any of, ये सब के साथ हमेशा सिंगुलर verb का प्रयोग करते हैं और सिंगुलर verb इसमें कौन हो जाएगा, वॉज।
The council blank chosen its president, कहता काउंसिल ने अपने प्रेसिडेंट का चुनाव किया। तो मैंने बताया था कि काउंसिल जो है मेंबर का समूह होता है, और मेंबर का समूह है मतलब वो कलेक्टिव नाउन है, और जब कलेक्टिव नाउन कोई चीज़ आपस में जुड़ जाए या कहें तो कलेक्टिव नाउन जब एक हो जाए तो उसे सिंगुलर समझकर सिंगुलर verb देंगे, और यहाँ सही जवाब होगा हैज, क्योंकि यहाँ पूरे काउंसिल ने मिलके इसके प्रेसिडेंट का चयन किया है, यहाँ बंटने का बोध नहीं हुआ है, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb का प्रयोग करेंगे। अगला हमारा प्रश्न है टू एंड टू, तो हम लोग जानते हैं कि दो और दो चार होते हैं, लेकिन इसमें कितने दो हैं? दो। इसमें दो की संख्या कितनी है? दो। तो दो हो गया तो एक से अधिक है, इसलिए इसके साथ प्लुरल verb का प्रयोग करेंगे। और हम लोग जानते हैं कि verb जन्म से ही क्या होता है? प्लुरल, क्योंकि यहाँ दो टू की बात हो रही है, इसलिए इसके साथ हम लोग प्लुरल verb का प्रयोग करेंगे। अगला हमारा प्रश्न है the cost of all these article, तो हम लोग जानते हैं कि ऑफ के बाद जो भी चीज आता है या कोई भी प्रेपोजिशन के बाद लिखा कोई शब्द आता है तो वो अपने आप में ऑब्जेक्ट होता है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है। और verb कभी भी ऑब्जेक्ट के अनुसार नहीं आता, verb हमेशा सब्जेक्ट के अनुसार आता। तो ऑफ के बाद मत देखिए, ऑफ के पहले देखिए the cost, cost मतलब कीमत, और कीमत को गिना नहीं जा सकता, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb का प्रयोग करेंगे हैज का। इसके साथ सिंगुलर verb क्या आएगा? Has. All the students in our college, same question, in के बाद मत देखिए, इनके पहले देखिए। तो इनके पहले कौन है? ऑल the student. तो ऑल the student एक से अधिक विद्यार्थी हैं, इसलिए इसके साथ प्लुरल verb का प्रयोग करेंगे। और हम लोग बचपन से ही बात पढ़ के रखे हैं कि verb हमेशा जन्म से ही प्लुरल होता है, और इसमें सही जवाब होगा हमारा लर्न। और वही verb में एस ई एस जब आप लगा देते हैं तो verb क्या बन जाएगा? सिंगुलर। अगला कहता तो क्वालिटी ऑफ द मैंगोज, तो ऑफ के बाद मत देखिए, ऑफ के पहले देखिए क्वालिटी। क्वालिटी का मतलब होता है क्या होता है जी? क्वालिटी, गुणवत्ता। तो गुणवत्ता को हम गिन नहीं सकते हैं, तो इसीलिए इसके साथ सिंगुलर verb का प्रयोग करेंगे वॉज। इसके साथ सिंगुलर verb कौन आएगा हमारा? वॉज। चलिए अगला प्रश्न का था ईच ऑफ, अभी तुरंत मैंने बताया each of, either of, neither of, none of के साथ हमेशा सिंगुलर verb का प्रयोग होता है, इसीलिए इसमें ईच ऑफ के साथ हम लोग ईज का प्रयोग करेंगे। क्या चीज का? ईज का। जब दो सब्जेक्ट आपस में एज वेल एज से जुड़ा हो तो आगे आने वाला verb पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार, तो आयरन के अनुसार इज लगेगा। आयरन के अनुसार क्या लगना चाहिए? इज. चलिए देखते हैं अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है हमारा, कहता है no news, no news. News देखने में सिर्फ प्लुरल होता है, लेकिन न्यूज के साथ कैसा verb आता है? सिंगुलर। न्यूज के साथ कैसा verb आता है? सिंगुलर। अगला क्वेश्चन है the great poet and dramatist. जब दो नाउन आपस में एंड से जुड़ा हो और दोनों में सिर्फ एक नाउन के साथ कोई आर्टिकल या पजेसिव एडजेक्टिव आया हो तो उसे सिंगुलर समझकर सिंगुलर verb देंगे। सर नहीं समझे, रुको समझाता हूं। एक मेहरारू, दो मेहरारू, दोनों के पति एक, दो गो मेहरारू है, उसके पति एगो हुए, तो परिवार की संख्या कितनी हुई, एक। तो एक हुआ तो एक को क्या बोलते हैं, सिंगुलर, इसलिए इसके साथ यहाँ क्या लगाएंगे, सिंगुलर verb is. तो ध्यान रखना, जब दो नाउन आपस में एंड से जुड़ा हो और दोनों में से एक नाउन के साथ कोई आर्टिकल या पजेसिव एडजेक्टिव आया हो तो उसे सिंगुलर समझकर सिंगुलर verb देंगे। यहाँ एक ही व्यक्ति है जो ड्रामेटिस्ट भी है और पोइट भी है, इसलिए इसके साथ इज लगाएंगे। सेम क्वेश्चन वही वाला the orator and statement, तो इसके साथ भी इज लगाएंगे, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है neither of the films blank good. मैंने अभी तुरंत बताया either of, neither of, none of, any of, each of के साथ हमेशा सिंगुलर verb, और इसमें सिंगुलर कौन है, वॉज, तो यहाँ सही हमारा होगा was. Each of, either of, neither of, none of, any of के साथ हमेशा सिंगुलर verb का प्रयोग करते हैं, इसलिए यहाँ सही जवाब होगा हमारा वॉज। अगला कह रहा the king with all his ministers. तो ध्यान रखिएगा, जब कभी भी दो सब्जेक्ट आपस में विथ से जुड़ा हो तो आगे आने वाला verb पहले वाले सब्जेक्ट यानी कि किंग, किंग एगो राजा है, इसलिए यहाँ सही जवाब होगा वॉज। जब दो सब्जेक्ट आपस में with, along with, together with से जुड़ा हो, एज वेल एज से जुड़ा हो, तो आगे आने वाला verb पहले वाले सब्जेक्ट यानी कि किंग के अनुसार क्या होगा, वॉज। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन का था every man and woman and child, every man woman and child in this, in the village blank wounded. तो हम लोगों ने आपको ये बताया था कि एवरी या एनी या सम, एवरी या एनी के साथ कोई भी नाउन को जोड़ देगा तो वो नाउन सिंगुलर होगा और सिंगुलर verb लेगा, इसलिए यहाँ बिना सोचे समझे वॉज मारिए। कितना भी नाउन इसके साथ जोड़ दे सिंगुलर रहेगा, सिंगुलर रहेगा और सिंगुलर verb लेगा। अच्छा आप एक बात बताओ, राइस एंड करी को जब आप खाएंगे तो मिला के खाइएगा तो क्या करिएगा कि राइस को पहले फक जाइएगा उसके बाद करी को चबा चबा खाइएगा, या करी को पहले खा जाइएगा उसके बाद चावल में नमक मिला के खाइएगा, या दोनों को एक साथ मिला के खाएंगे? तो दोनों को यदि एक साथ मिला के खाएंगे तो दोनों को एक ही गिना जाएगा, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb is का प्रयोग करेंगे। ठीक इसी प्रकार से दही चूड़ा क्या करेंगे, दही उठा के पी जाएंगे और चूड़ा बाद में फाकेंगे लेके, दोनों को मिला के ना खाएंगे जी, तो दोनों को मिला के खाएंगे तो सिंगुलर समझ कर क्या देंगे, सिंगुलर verb. चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, कहता he is one of the greatest leader that blank ever lived. कहता है उन सारे, he is one of the greatest leader, कहता वन ऑफ के बाद यदि कोई भी नाउन आया हो, ये दैट किसके लिए आया है, ये दैट किसके लिए आया, कहता he is one of the greatest leader, ये लीडर के लिए आया, तो इसके लिए हम लोग प्लुरल verb have का प्रयोग करेंगे। ठीक है, यहाँ ही के लिए नहीं आया है।
अगला हमारा क्वेश्चन है आ, कि a number of student blank caught copying. तो हम लोग जानते हैं a number of, a large number of, a big number of, a great number of के साथ हम लोग नॉन भी प्लुरल लेते हैं और verb भी प्लुरल देते हैं, और इसमें प्लुरल verb हमारा कौन है, वर, तो सही जवाब होगा were. The boy and the girl, जब दो सब्जेक्ट आपस में एंड से जुड़ा हो तो कहता the boy and the girl, तो दो अलग अलग हुआ तो प्लुरल verb लेगा, लड़का और लड़की तो दो गो हो गया, तो प्लुरल हम लोग जानते हैं कि verb जन्म से ही क्या होता है प्लुरल, इसलिए इसमें सही होगा गो। ठीक है, अगला क्वेश्चन कहता the orator and statement, जब जो सब्जेक्ट आपस में एंड से जुड़ा हो और दोनों नाउन के साथ कोई आर्टिकल या पजेसिव एडजेक्टिव आया हो तो उसे प्लुरल मानकर हम लोग प्लुरल verb देंगे। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या है कि यहाँ स्टेटमेंट के साथ भी द लगाया और ऑरेटर के साथ भी द लगाया, मतलब एक व्यक्ति है जो ऑरेटर है और दूसरा व्यक्ति है जो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है, इसलिए इसके साथ प्लुरल verb have का प्रयोग करेंगे। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला कहता है मेनी ऑफ, ध्यान रखिएगा मेनी ऑफ के साथ यदि प्लुरल नाउन आया हो या मोस्ट ऑफ के साथ प्लुरल नाउन आया हो तो हमेशा प्लुरल verb लेता है। Many of plus plural noun और most of plus plural noun, many of के बाद यदि कोई नाउन प्लुरल आया हो या मोस्ट ऑफ के साथ कोई नाउन प्लुरल आया हो तो इसके साथ हमेशा प्लुरल verb का प्रयोग होता है। तो यहाँ हैव का प्रयोग होगा और यहाँ हम लोग वेस्ट का प्रयोग करेंगे क्योंकि यहाँ प्लुरल कौन है, वेस्ट। तो पहला वाला में हैव और दूसरा में वेस्ट। उनतीस नंबर क्वेश्चन का रहा अ लार्ज नंबर ऑफ, अभी तुरंत मैंने बताया a number of, a big number of, a great number of और अ लार्ज नंबर ऑफ के साथ नॉन भी प्लुरल आता है और verb भी प्लुरल आता है, इसलिए इसमें हैव का प्रयोग होगा। अगला कहता ही एंड his friend, तो वह और उसके दोस्त, तो दो लोग हुए, इसके लिए प्लुरल verb हम लोग हैव लगाएंगे। The Arabian night, तो अरबियन नाइट एक किताब का नाम है, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb is का प्रयोग करेंगे। अरबियन नाइट एक किताब का नाम है, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb is का प्रयोग करेंगे। अगला कह रहा mathematics blank an important subject, तो हम लोग जानते हैं कि मैथमेटिक्स, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स, इनिंग्स ये सब देखने में सिर्फ प्लुरल लगता है, लेकिन है कैसा, सिंगुलर, और कैसा verb लेगा, सिंगुलर, इसलिए मैथमेटिक्स के साथ हम लोग क्या लगाएंगे, इज। फिर सेम क्वेश्चन है पॉलिटिक्स, देखने में सिर्फ प्लुरल लगता है, तो मैंने बताया था ना, चेहरा क्या देखते हो दिल में उतर के देखो ना, तो ध्यान रखिएगा चेहरा नहीं देखना है, क्या देखना है, दिल में उतर के। ये आपको बुड़बक बना रहा है, ये सिर्फ देखने में प्लुरल लगता है लेकिन है पॉलिटिक्स के साथ सिंगुलर, और ये कैसा verb लेगा, सिंगुलर verb. चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
कह रहा था committee blank chosen their chairman, कहता कमिटी ने अपने चेयरमैन का चुनाव किया। तो हम लोग जानते हैं कि कमिटी अपने आप में, कमिटी अपने आप में, देखिए committee chosen their chairman, sorry their के जगह पर यदि हम इट्स कर दें तो बढ़िया रहेगा, इट्स चेयरमैन, क्योंकि पूरा कमिटी के लोगों ने मिलके चेयरमैन का चुनाव किया, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb हैज का प्रयोग करेंगे, ठीक है। A hundred kilometres blank a good distance, तो हम लोग जानते हैं कि दूरी के साथ, अमाउंट के साथ हमेशा सिंगुलर verb का प्रयोग करते हैं, इसलिए यहाँ इज सही माना जाएगा। वीना एंड नॉट यू, तो जब दो सब्जेक्ट आपस में एंड नॉट से जुटा हो तो आगे आने वाला verb पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार होता है, और बीना के अनुसार यहाँ लगेगा हैज, बीना के अनुसार कौन होगा, हैज। अगला क्वेश्चन कह रहा है mister Thakur as well as, तो हम लोग जानते हैं जब दो सब्जेक्ट आपस में एज वेल एज से जुड़ा हो तो आगे आने वाला verb पहले वाले सब्जेक्ट मिस्टर ठाकुर के अनुसार, तो मिस्टर ठाकुर यहाँ एक व्यक्ति हैं, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb लाइक्स का प्रयोग करेंगे। क्या चीज का, लाइक्स का, ठीक है। चलिए अड़तीसवां नंबर क्वेश्चन का रहा थाउजेंड रूपी, तो हम लोग जानते हैं कि अमाउंट हो, चाहे वो पाँच लाख हो, पाँच करोड़ हो, बीस करोड़ हो, अमाउंट के साथ हमेशा सिंगुलर verb is का प्रयोग होगा यहाँ, ठीक है। अमाउंट के साथ, दूरी के साथ, ऊंचाई के साथ हमेशा सिंगुलर verb आएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है each of, each of, either of, neither of, any of के साथ सिंगुलर verb हमेशा आता है, तो यहाँ क्या लगाएंगे, is. Each day and each hour, तो मैंने कहा ईच के साथ, एनी के साथ कोई भी आएगा नॉन सिंगुलर लेगा और verb, सॉरी verb सिंगुलर लेगा, और हम लोग जानते हैं कि verb जन्म से प्लुरल होता है, सिंगुलर बनाने के लिए उसमें एस या एस लगाते हैं, इसलिए यहाँ सही होगा brings. The horse and carriage, जब दो नाउन आपस में एंड से जुड़ा हो और दोनों में सिर्फ एक नाउन के साथ कोई आर्टिकल या पजेसिव एडजेक्टिव आया हो तो उसे सिंगुलर समझकर सिंगुलर verb देंगे, यानी कि एक ही चीज है, कहता हॉर्स हो या कैरेज, मतलब जो घोड़ा जो खींचता है ना जिस गाड़ी को, तो वो एक ही चीज है, दोनों को मिला के एक ही चीज हुआ। या हम लोग कहें तो दो नाउन जब आपस में एंड से जुड़ा हो और एक नाउन के साथ कोई आर्टिकल या पजेसिव एडजेक्टिव आया हो तो उसे सिंगुलर समझकर सिंगुलर verb देंगे, तो इज लगेगा। माय फ्रेंड एंड है ही, गलती से ऐसा लिखा गया, माय फ्रेंड एंड बेनिफैक्टर, तो हम लोग जानते हैं जब दो नाउन आपस में एंड से जुड़ा हो और दोनों में सिर्फ एक नाउन के साथ कोई आर्टिकल या पजेसिव नाउन, पजेसिव एडजेक्टिव एक नाउन के साथ आया हो तो उसे एक मान के, यानी कि सिंगुलर मान के सिंगुलर verb देंगे, यानी कि एक ही व्यक्ति है जो उसका दोस्त भी है और बेनिफैक्टर भी है, तो इसलिए सिंगुलर verb हैज का प्रयोग करेंगे। द अगला क्वेश्चन कह रहा है the house with all its contents, the house with all its contents blank insured against fire.
अब हम लोग जानते हैं कि जब दो सब्जेक्ट आपस में विथ से जुड़ा हो तो आगे आने वाला verb पहले वाले सब्जेक्ट यानी कि हाउस के अनुसार यहाँ लगेगा वॉज। हाउस के अनुसार क्या लगेगा? वॉज। एवरीबडी के साथ सिंगुलर verb हम लोग वॉज का प्रयोग करेंगे। Everybody, everyone, somebody, someone, nobody, no one, anybody, anyone, है ना। अगला कहता blank either of the twin twins present. तो हम लोग जानते हैं आइदर ऑफ के साथ सिंगुलर verb का प्रयोग करते हैं, इसलिए इज लगेगा। The jury divided in their opinion. तो हम लोग जानते हैं कि जूरी अपने आप में कलेक्टिव नाउन है, और जब कलेक्टिव नाउन आपस में बंट रहा है, डिवाइड हो रहा है, तो जब बंटने की बात हो तो उसे प्लुरल समझकर प्लुरल verb देंगे और यहाँ लगाएंगे were. This is the only of only one of his stories that blank worth reading. तो ध्यान रखिएगा जब ओनली ऑफ के बाद कोई भी नाउन आता है तो यहाँ दैट जो आया है इस स्टोरीज, his stories के अनुसार आया है, इसलिए इसमें क्या लगाएंगे? आर। और यही यदि दिस के अनुसार आता तो इज लगता। Two third of the the town कहता शहर का दो तीन भाग, टू थर्ड यानी कि दो बट्टा तीन भाग जो है वो बर्बाद हो चुका है। तो एक ही शहर का हिस्सा बताया जा रहा है ना, टू थर्ड्स। यहाँ एक क्वेश्चन गलती है इसमें, टू थर्ड ना होकर इसमें टू थर्ड्स होता और टू टू थर्ड्स के अनुसार इज ना लगकर आर लगता है। ये चीज मैंने आप लोगों को नॉन में भी पढ़ाया था, ठीक है। टू थर्ड्स के साथ हम लोग कैसा verb का प्रयोग करेंगे? Plural verb. The long and short of the matter blank is. तो ध्यान रखिएगा the long and the short के साथ हमेशा सिंगुलर verb is का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है a list of weak boys in our class. तो ऑफ के बाद मत देखिए, ऑफ के पहले देखिए लिस्ट की संख्या कितनी है? एक, इसलिए यहां लगेगा हैज। लिस्ट की संख्या कितनी है? एक, इसलिए क्या लगना चाहिए? हैज। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला करा three parts of the business blank in my hand. तो ऑफ के बाद मत देखिए, ऑफ के पहले देखिए, थ्री पार्ट्स है, आर लगा दीजिए। अगला क्वेश्चन है कि every inch of the field, every inch of the field blank searched. तो एवरी इंच के साथ हम लोग सिंगुलर, ऑफ के बाद मत देखिए, ऑफ के पहले एवरी इंच के साथ सिंगुलर verb वॉज का प्रयोग करेंगे। None of the thieves blank been arrested. तो नन ऑफ the thieves के साथ हम लोग singular verb none of, either of, neither of के साथ सिंगुलर verb हैज का प्रयोग करेंगे, ठीक है। Anybody, anyone, somebody, someone, जिसके अंत में बडी या वन लगा रहे हैं, सिंगुलर समझकर सिंगुलर verb क्या होगा? Is. Rain, बारिश जो होता है उसको गिना नहीं जा सकता है, इसलिए उसके साथ सिंगुलर verb. और हम लोग जानते हैं verb जन्म से प्लुरल होता है, सिंगुलर बनाने के लिए उसमें एस या यस लगाते हैं। सन भी एक होता है, इसलिए इसके साथ सिंगुलर verb सेट्स होगा, ठीक है। अगला करा there blank and egg. तो देखिए ना, देयर के बाद हम लोग इज लगाएंगे कि आर, तो आगे आने वाला नाउन बताता है, यहाँ एक अंडा है, इसलिए इसके साथ क्या लगाएंगे? Is.
There is an egg, ठीक है। चलिए अब इसमें ज़्यादा प्रश्न है नहीं, तेजी से हम लोग सॉल्व करते हैं। अगला कह रहा विनय एंड मुकेश, तो दो लोग हो गए, क्या लगा देंगे, are. Manoj the tallest of all the student in our class blank clever, तो मनोज के बारे में बात हो रही है, मनोज के साथ यहाँ क्या लगा देंगे, is. Blank the children's mother ill, कहता इन बच्चों की माँ, बच्चे, बच्चा बीमार नहीं है, इन बच्चों की माँ बीमार है, तो माँ यहाँ कितना है, एक है। तो जब अपॉस्ट्रोफी एस के बाद कोई नाउन आया हो तो उसी अपॉस्ट्रोफी एस के बाद आने वाले नाउन के अनुसार verb आता है, यानी कि अपॉस्ट्रोफी एस के बाद यहाँ कौन आया, मदर, तो मदर के अनुसार यहाँ क्या होगा, is. A year blank twelve months, तो एक साल, एक साल हुआ तो सिंगुलर समझकर सिंगुलर verb देंगे हैज, ठीक है। तो साथियों आज हम लोग इकसठ नंबर तक क्वेश्चन डील किए। अगला पार्ट के लिए आप लोग इंतजार करिए, अगला पार्ट भी कल तक आ जाएगा, ठीक है। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ठीक है। Thank you, धन्यवाद फॉर वॉचिंग this video.